हेलो फ्रेंज वेलकम तो यार यूट्यूब चैनल इंग्लिश फैमिली 87 अपनी अज जिदी इस वीडियो दे विच्छा पां अपनी येडी पोईम है वो करने जा रहे हां कुबला खान जिदी अपनी पोईम है अपनी बीए समेस्टर 6 और बीसी ए समेस्टर 6 दे विच्छ आपनी पोईम है येडि यहो दिती हुई ए written by Samuel Taylor College जा फिर ST College भी आपना कह सकते हैं सो कुबला खान जीड़ यह पोईम है एस पोईम दे विच है कि मैं तो आनू ब्रीफ दे विच दस दिन न उस तो बाद आप एस पोईम दा लॉंग कोर्शन करांगी कोमन ते ओस कोर्शन दे विच अपना सारा कुछ यह जड़ा हो आजावेगा आई थिंक दो कोष्चन आपनू करने पहन गेस दे विच दो कोष्चन दे विच आपा तो आनू एस पोईम दे यह जड़े स्टेंजाज ने उनना दे कॉंटेक्स्ट अथे एक्स्प्लेनेशन ने ओ मैं तो आनू उनना चुही करवा दे बंगा सब तो पहला था सुनो देख एस पोईम दे विच है की है देखो सब तो पहला पहा कुबला खान जड़ा कॉंट सी ओस बारे जान लन्या कुबला खान वाज अ मुगोल किंग मुगोल दा राजा सी गा जड़ चंगेज खान सी गा ओसदा हे पोता सी गा कुबला खान बारे ता पनू ए चीजा जड़ी है पता चल गी उस तो के किया है इट इस आ फ्रेग्मेंट पोईम जड़ी यह पोईम है एक फ्रेग्मेंट पोईम है फ्रेग्मेंट हुन दे टुकडा जा फिर खंड जी जड़ अपना राइटर है सैमुल टेलर कॉरिज एक बार की हुं दा है कॉरिज जड़ा ओसनु नीद आ जन दिये जो दोसनु बहुत गहरी नीद हो दिये आपने सुपने दे विचो की दे ज़े ओसनु मतल जड़ी एपोईम है ओस दे सुपने दे विचो दिये ओसनु महल बनवार है, अलफ नदीदे किनारे ते, केड़ी नदी अलफ ए नदीए, मतलब सुपने विच दिखदा है कॉर्रेजनु के कुबला खाना यड़ा अलफ नदीदे किनारे ते, अपना महल है यड़ा को बनवार है, और उस तो अगे ऐस सारी पोईम दे विच उसनु की अलफ नदीदे किनारे ते, अपना महल बनवार है, और जड़ी ओ नदीए, बहुत सारी यड़ी अपने केव्ज ने, सुरंग्ज ने, उन्ना बिच दी होके जान दीए, और अगे जाके उस सुमंदर दे विच जाके मिल जन दीए, और जड़ी जगा ते, ए महल बनाया है, क आनी बगद ए, उस दी जड़ी अवाज है, ओ कुबला खान नव अपने महल दे विच सुनाई दिए, और जड़ी ओ अवाज है, उसा अवाज दे विच कुबला खान जड़ा अपने पूरवज ने, उनना दी अवाज सुनदा है, कि उस दे पूरवज नों कहर रही ने, कि येड़ी अपनी जुद्ध दी कला है ओ तू जारी रख सो एस सारी पोई मैं येड़ी अपनू एह कॉलरेज दे सुपने दे विच्छ हों दिया पता चल दिया है उस्तों बाद जदो कॉलरेज नू सुपने येड़ा हो टुट दे उसदा जद उसनू जागां दिया है तो हो इस पोई मनू लिखना स्टार्ट कर दे मतलब सुपने दे विच्छ हो उसनू लगपक 200 या 300 लाइन दी एपोई मैं येड़ी सुपने दे विच्छ हों दिया है ते जदों कॉलरेज उठके जाग दै एस पोई मनू लिखना स्टार्ट कर दै ता ओहो सिर्फ फोट जड़ी अपने 54 लाइन भी लिख पहूंद है चरंजा सिर्फ चरंजा लेना ही लिख पहूंद है और येडिया ओ चरंजा लेना ने ओ अपने यह पोई मैं कुबला खान जो आपनो दिती हुई है अपने बुक दे विच्छ हो एही पोई मैं येड़ी आपक करांगे हुन देखो एस पोई मदे बिच अग्गे अपने इस दा सब्सक्राइब लोंग येडा क्वेश्चन में अपने ओ आपकर दिया अग्ये देखो हुन आपा इस पोई मदा लोंग क्वेश्चन येडा ओ करने जा रहे हां एस पोई मदे आपा दो लोंग क्रिटिक है फिलोसफर है अद थेयो अपने फ्रेंड विल्यम वर्सवर्थ जिसने की अपने फ्रेंड विल्यम वर्सवर्थ ते नाल वाज अफांडर ओफ दा रुमेंटिक मूवमेंट इन इंग्लेंड जो इंग्लेंड दे विचे रुमेंटिक मूवमेंट एडी ओस दा फॉंडर सी गा है विल्यम वर्सवर्थ ते नाल मिलके एसने एक किता सी गा and a member of the lake poetry जो मतलब poetry लिख देने पोईट ने येड़े उनना दे विचेस दा मशूर नाम है the present poem Kubla Khan is a fragment poem एक fragment poem है खन डेक टुकड़ है पूरी poem नहीं है कि सिर्फ 54 lines ने still it is a masterpiece of supernaturalism फिर भी ये हे nature बारे एक masterpiece है येड़ी poem है the poet once fell asleep after taking opium opium हुंद है मतलब afeem एक बार की येड़ा poet है अफीम दे नसे दे विचे मतलब सो गया the poem came to him in a dream so जिस तरहां की दस है ये poem उसनों सुपने दे विच आई he walk and start writing the poem ओठ या थे poem है ये लिख नहीं start किती he could write down 54 lines only सिर्फ 54 lines ही येड़ीया ने हो poet लिख सक्या तो अगे देखो इस poem दे विच है की है जो उसने लिखिया कुबला खान वाज मुगोल किंग मुगोल दा किंग सी गा कुबला खान he was the grandson of great imperer चंगेज खान चंगेज खान दा किसी पोता सी गा कुबला खान ओर्डर्ड हुन सुन देखो poem दे विच उसने मतलब की लिखिया की देखिया सी सुपने दे विचो स्टार्ट हो रहा है कुबला खान ओर्डर्ड a grand pleasure palace मतलब grand pleasure palace है जेड़ा ओह बनाओंदा हुकम देता कुबला खान ने to be built for him in a zandu zandu जगादा नाम है zandu जगादे उपर एस जगादा नाम है जित्थे बनाया गया सी है a piece of fertile land एक उपजाओ जमीन दा टुकड़ा येड़ा was chosen for this purpose इस परपस दे लिए एक जमीन दा उपजाओ टुकड़ा हो चुने आ गया कि जित्थे मतलब महल बनाओंगा it was 10 square in area 10 square area है हगा सी गा सारा it was encircled by walls and towers मतलब कंदा अते येड़े towers ने उनना दे नारे सुनुटा कलेता गया इस area नू inside the walls there were beautiful gardens मतलब कंदा ने बिच बहुत सुन सुने gardens जेड़े हगे ने ओ सी गे there were many trees with fruits and flowers fruit अते flowers दे बहुत सारे मतलब trees सी गे there were there were foresters मतलब जंगल ने जेड़े अंदर ओ भी सी गे foresters as old as the hills मतलब उनने ही प्राने जिन्निया प्राणिया पहाडियां सी गिया which spread greenery everywhere जो की हर तरफ जेड़ी greenery या हरया लिया है ओह फेला रहे सी गे Kubla Khan's palace was situated on the banks of the river अलफ अलफ रिवर दे कनारे दे उपर मतलब बनाया गया इड़ा है मैं सी this river rose from a huge fountain एक चरने दे विचो बहुत बड़े दे विचो हेडी निकल दी सी है नदी it ran five miles in jig jag मतलब बल खान दी हुई पंज मील तक है जान दी सी then it entered immeasurable caves उस तो बाद है जिनिया ना मिन जोग जिसन मिनिया नहीं नहीं जा सकता caves गुफामा दे विच जा मिल जा रहें दी है no man could measure their depth or length इनना दी डूंगा आई ते लंबाई कोई भी मतलब नहीं माप सकता कोई भी इंसान इनना दी गुफामा दी finally the river fell into a lifeless or sunless ocean that finally a lifeless यड़ा ओशियन स्मुंदर दे विचे जा के है नदी है यडी मिल जन दी है the river made a roaring sound मतलब एक sound है यडी अवाज पैदा करता है जो मतलब पानी चलता है नदी दा and कुबला खान hear the voices of his ancestors मतलब अपने पूरवज़ा दी अवाज आज़ी उसनों सुन दिया कुबला खान नो इस दे विचो they asked कुबला खान to memorize the art of war the poet saw in a dream a beautiful young girl मतलब जेडा है सुपना जो सुपने दे विच पोईम आई सी अपने कॉर्रिज नो उस सपने दे विच दो जेडियां चीज़ा ने अपना कॉर्रिज नो दिखाई देती है सियां एक ता कुबला खान महल है बन रहा सी जिस दे बारे आप पढ़ चुक यह ओ सी गा और दूसरा उसनों सुपने दे विच एक यडि व्यूटिफुल यंग गर्ल है यडि ओ भी दखाई दे लिती सी जो की मतलब म्यूजिक ब्या रही थी और उस के दाम म्यूजिक है और कुबला खान नो बहुत ही सुरीला रग रहा सी और कुबला खान केंद है के ओ म्यूजिक वाकई एनन्ना सुरीला सी के उस इप्विश पोयम नो चार चंद लं सितार दी तरह होंदा है कोई म्यूजिक इंस्टूमेंट सी गा ओह मतलब यह चक्क्या हो ऐसी उसने इन हर हैंड अपने हाथ दे विच्छ दा इंस्टूमेंट गेव आउट से ट्रेंज हैवली म्यूजिक जिड़ा इंस्टूमेंट है ओ बहुत ही स्ट्रेंज अजीव दो जिड़ा पोईट हो उठ्या ही फेल्ड तू रिवाइब द ट्यून ओ मतलो ओ ट्यून जिड़ी ओसनु जाद नहीं आरी सी जो ट्यून मतलो लड़की भी जा रही सी इट वाज सम्थिंग डिफरेंट ए कुछ डिफरेंट सी गी तून जिड़ी ट्यून सी गी एबल टू शो पीपल ताहों लोग का नो एदखा सकेगा दप लेजर पैलेस बिद्द केवज मतलो जड़ा प्लेजर पैलेस है बिद्द केवज ओदे बिच पैरहा सी ताह उसनु भूर भी ज़्यादा चार चंद नहीं कहना यहों लग सकतेने हर सॉंग वुड हैव पावर सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं पूलना अगली वीडियो दे विच अपा इस दा जड़ा सेकंड लॉंग कोश्चन है ओ लेके हमांगे ओदों तक देव इजाजत थैंक यू सो मच